नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं Arth Prakash TV। दोस्तों, हरियाणा में विधानसभा चुनाव है। दूसरी तरफ हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में पिछले कुछ समय से जो अपराध हैं वो बढ़ रहे हैं। kalka के जो उम्मीदवार हैं कांग्रेस के pardeep chaudhary जी, उन पर हमला हुआ और उनके काफिले से एक जो व्यक्ति है वो जख्मी हो गया।
pardeep chaudhary.
तो आज राजनीति में जो अपराध है तो उस पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ हरियाणा से हरियाणा की राजनीति के बहुत बड़े जानकार balwant takshak जी बैठे हैं और उनसे बात करते हैं और चर्चा करते हैं इस बात पर कि हरियाणा में जो अपराध बढ़ रहे हैं उसका अब जो राजनीति है उस पर क्या असर पड़ेगा। बलवंत जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
शुक्रिया राजेंद्र जी।
बलवंत जी, पंचकुला के पास जो kalka के उम्मीदवार है कांग्रेस के, उनके काफिले पर हमला हुआ, गोली चली और एक समर्थक जो है उनका घायल हो गया। तो क्या कहना चाहते हैं आप इस पे?
मैं कहूँगा कि ये बड़ी चिंता की बात है। अगर पॉलिटिशियन पर भी कोई चुनाव के दौरान गोली चलती है तो इस गोली के पीछे क्या मकसद है, पुलिस अभी जांच कर रही है, नतीजे पर पहुंची नहीं है कि वो कौन लोग थे जिन्होंने pardeep chaudhary के काफिले पर हमला किया।
जी।
ये लोग तीन एक ही मोटरसाइकिल पर सवार थे।
जी।
pardeep chaudhary अपने समर्थकों के साथ गाड़ियों के काफिले से किसी गांव में प्रचार के लिए जा रहे थे, तो एक गाड़ी रुकी, उसने कुछ वीडियो बनानी शुरू की। इसी दौरान मोटरसाइकिल पर तीन लोग आए, युवक आए और उन्होंने ताबड़तोड़ फायरिंग की, जिसमें ड्राइविंग सीट पर बैठे गोल्डी नाम के युवक को तीन गोलियां लगी हैं।
जी।
उसकी हालत गंभीर है। pardeep chaudhary को अपना कंपेन बीच में छोड़ के गोल्डी को देखने अस्पताल जाना पड़ा, अस्पताल में एडमिट कराना पड़ा। इसके अलावा एक और pardeep chaudhary का समर्थक जिसके हाथ में गोली लगी है और गाड़ी में तीन लोग और बैठे थे, वो बच गए हैं।
जी।
लेकिन pardeep chaudhary की जो छवि है वो एक बहुत भले व्यक्ति की है।
जी।
वो विधायक रहे हैं, चेयरमैन रहे हैं, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर रहे हैं। पहले चौटाला साहब की पार्टी में होते थे, फिर कांग्रेस में आ गए और उनको कांग्रेस की अब टिकट मिली है। वहाँ लड़ाई जो है भाजपा की शक्ति रानी शर्मा और pardeep chaudhary के बीच सीधी लड़ाई है।
बिल्कुल। सीधी लड़ाई।
अब परिणाम क्या होगा ये तो आठ अक्टूबर को पता चलेगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि पुलिस को जो चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार हैं, एहतियात के तौर पर उनकी सुरक्षा बढ़ानी चाहिए।
बढ़ानी चाहिए।
और ये कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं वहाँ kalka क्षेत्र के, उन्होंने मांग की है कि ना केवल kalka बल्कि पंचकुला से जो पूर्व उप मुख्यमंत्री चंद्रमोहन चुनाव लड़ रहे हैं उनकी भी सुरक्षा की जानी चाहिए। पुलिस मौके पर पहुंच गई है, जांच कर रही है, लेकिन अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंची है कि इस हमले की वजह क्या थी। हमला और फरार होने में कामयाब हो गए। मैं ये समझता हूँ कि पुलिस हो सकता है बहुत जल्दी उनके गिरेबान तक पहुंच जाए, गिरफ्तार कर ले और उनका कारणों का भी खुलासा हो जाएगा कि pardeep chaudhary पर हमला करने वाले कौन लोग थे और उनका मकसद क्या था।
बिल्कुल ठीक।
लेकिन देखिए, आम जनता में भय पैदा करने की कोशिश हो रही है, तो पुलिस को इस पर और थोड़ा सा सख्ती करनी पड़ेगी, अपराधियों के प्रति गंभीरता बरतनी पड़ेगी।
ध्यान चिं, चिंता का विषय चिंता का विषय तो देखिए आज ऐसे समय पे ये
इसमें इसमें राजेंद्र जी एक और बात थी कि जब विधानसभा के चुनाव होते हैं या लोकसभा के चुनाव होते हैं तो जितने भी लाइसेंसधारी अस्त्र शस्त्र होते हैं वो पुलिस जमा करा लेती है, और पुलिस ने जमा भी कराए हैं और बहुत से जिन्होंने जमा नहीं कराए उनके लाइसेंस भी रद्द किए।
जी जमा करवा लेती है।
तब ऐसी स्थिति अगर पैदा हो रही है तो ये कौन लोग हैं, ये जांच का एक विषय है।
बिल्कुल अपने आप में एक चिंता का विषय है।
जी।
ऐसे समय पे जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं और चुनाव है और चुनाव के समय पे जब आपने कहा कि जो लाइसेंसी हथियार होते हैं वो सारे के सारे जमा करा दिए जाते हैं और जो लोग जमा नहीं करवाते हैं उनके जो लाइसेंस है वो रद्द कर दिए जाते हैं, तो ऐसे समय पे इस तरह हमला होना अपने आप में चिंता का विषय है।
जी। जी। जी जी।
अभी आज सुबह की बात है कि गैंगवार हुआ रोहतक में और वहां भी तीन लोग मारे गए, तो मतलब ये गैंगवार जो है ये हरियाणा पे हावी हो रहा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
हाँ हाँ। जी जी। हम्म। हम्म। देखिए, ये पुरानी रंजिश है, दो गैंगस्टरों के बीच की लड़ाई है।
जी।
ये गुरुवार को रात को रोहतक जिले के बोहर गांव में एक शराब के ठेके पर कुछ लोग बैठे हुए थे, तो अचानक मोटरसाइकिल सवार, वहां भी मोटरसाइकिल सवार ही आए, अंधाधुंध फायरिंग की उन्होंने, तीन लोगों की घटना मौका मौके पर ही मौत हो गई और दो लोग जख्मी हुए हैं।
हम्म। जी।
तो और मरने वालों में एक गैंगस्टर है प्लोटरा, उसके भाई की भी मौत हुई है। तो ये गैंगवार आपस में एक दूसरे से पुराने रंजिश को लेके इस तरह की घटना सामने आई है। पुलिस वहाँ भी पहुंची है, फोरेंसिक टीम भी वहाँ पहुंची है, लेकिन हमलावर वहाँ से भी फरार होने में कामयाब हो गए। यानी कि फिल्मों में जो हम देखते थे कि पुलिस इतनी देर से आती थी कि हमलावर मौका देख के फरार हो जाते थे, इन दोनों घटनाओं में वो पुलिस ऐसी कहानी है कि यहाँ भी हमलावर फरार हो गए, वहाँ भी हमलावर फरार हो गए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जाहिर है कि इतना तो पता लग ही गया कि एक गैंग वार है, दो गैंग आपस में भिड़े हैं, पुरानी रंजिश है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि हाँ प्लोटरा जो है मेरे ख्याल जेल में है वो।
दो जी जी 2019 की कोई पुरानी रंजिश थी, उसको लेके बदला लिया गया है।
हाँ। जी जी जी।
तो पुलिस जांच कर रही है, अभी देखो क्या सामने आता है।
गैंगवार की बात की या हमले की बात करते हैं हम लोग, तो ये बातें कहीं ना कहीं समझ आती हैं, लेकिन अभी एक वीडियो वायरल हो रहा है कि एक रोहतक में पूर्व मंत्री जो है एक पुलिस के एसपी को धमका रहे हैं और बोल रहे हैं कि आठ तारीख तक तुम्हारा राज है, उसके बाद फिर हम बताएंगे हमारा राज चलेगा। तो ये राजनीति में जो प्राधिकरण है या राजनीति में ये दबंगाई है कहीं ना, ये कहां तक जायज है?
हम्म। देखिए, वीडियो वायरल हुआ है, वो मैंने भी देखा है।
जी।
उस वीडियो में पूर्व मंत्री मनीष ग्रोवर साहब जो रोहतक से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, वो धमकाते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपका समय जो है वो आठ अक्टूबर तक का है और चुनाव परिणाम आएंगे तो फिर हम आपको देखेंगे।
आठ अक्टूबर तक का है, देखेंगे।
और वो धमकी दी जा रही है, वो हिमांशु गर्ग शायद रोहतक के एसपी हैं, उनको दी जा रही है। उन्होंने फिर चुनाव आयोग से भी शिकायत की और चुनाव आयोग ने जवाब भी मांगा है, लेकिन इसके बाद क्या हुआ उस मामले में, लीपापोती होगी या कोई कार्रवाई होगी या आठ तारीख को रिजल्ट आएगा, सरकार बदलेगी, कांग्रेस की अगर सरकार बनती है तो वो उस पर क्या कार्रवाई करती है, ये तो भविष्य के गर्भ में है।
हम्म।
लेकिन वीडियो वायरल हुआ था और किसी पॉलिटिशियन का किसी एसपी को धमकाना उ, उ, उसकी उसको जायज़ नहीं ठहराया जा सकता।
हाँ।
और चुनाव के मौके पर तो बिल्कुल भी नहीं, जब पुलिस को लॉ एंड ऑर्डर काबू में रखना होता है, हर जगह लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी और पॉलिटिशियन की सुरक्षा की जिम्मेदारी हो, वहाँ पॉलिटिशियन का इस तरह का व्यवहार जायज़ नहीं ठहराया जा सकता।
बिल्कुल भी नहीं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
जी।
अभी बात करते हैं बढ़ते अपराध की, तो बिजनेसमैन पिछले दिनों कुछ गैंगस्टर्स की तरफ से धमकियां आती हैं और हमले होते हैं जो व्यापारियों पे।
जी जी।
व्यापारी वर्ग भी कहीं ना कहीं मुझे सुरक्षित नजर नहीं आता है।
जी जी।
पिछले दिनों जब घटना हुई तो मुख्यमंत्री को बीच में बोलना पड़ा कि जल्दी, उनको आश्वासन दिया गया कि जल्दी हम उस पर कार्रवाई करेंगे।
जी।
तो व्यापारी वर्ग भी जो है कहीं ना कहीं सुरक्षित नहीं है। तो सरकार का रोल जो है वो कहाँ है?
देखिए, जब नायब सिंह सैनी साहब को मुख्यमंत्री बनाया गया तो ये जाहिर है कि अगले कुछ महीनों में चुनाव होने थे और जब से वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे तब से वो हरियाणा स्टेट के दौरे पर है।
हम्म। बिल्कुल ठीक है। दौरे पर है।
ठीक से सोने का समय भी उनको नहीं मिला क्योंकि पार्टी को फिर से सत्ता में लाने की जिम्मेदारी उनकी थी। इस दौरान हरियाणा में अपराध की घटनाएं बढ़ी। हिसार में एक कारोबारी पर हमला किया गया जो जननायक जनता पार्टी से जिनका ताल्लुक था, उनके शोरूम पर गोलियां चलाई गई।
जी।
और इस तरह की जब घटनाएं बढ़ी तो व्यापारी वर्ग चिंतित हुआ क्योंकि वो शांति से अपना कारोबार करना चाहते हैं।
हम्म।
ऐसे जिनका बिजनेस ठीक चलता है उनको गैंगस्टरों की तरफ से चिट्ठियां भी मिली कि दो करोड़ रुपए पहुंचा दीजिए वरना इसका अंजाम भुगतना पड़ेगा। तो व्यापारियों को एक शिष्टमंडल चीफ मिनिस्टर से मिला था और उन्होंने सैनी साहब से आग्रह किया कि इस तरह की घटनाएं बढ़ रही हैं और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति स्टेट में ठीक नहीं है, आप इस स्थिति को ठीक कीजिए। और मुख्यमंत्री ने उस भावनाओं को समझते हुए, व्यापारियों की दहशत, डर को महसूस करते हुए उन्होंने पुलिस को आदेश भी दिए कि जल्द से जल्द अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया जाए। मुझे खबर मैंने पढ़ी थी कि एक गिरफ्तारी भी हुई है उसमें, लेकिन उसके बावजूद अब, अब ये जो रोहतक में बोहर में शराब के ठेके पर जिस तरह की घटना घटी है वो लोगों में दहशत पैदा कर रही है और चुनाव के मौके पर तो पुलिस को और सख्ती बरतनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है।
हाँ जी जी जी। सर, व्यापारी वर्ग की बात करें, गैंगवार की बात करें, इवन हम उम्मीदवारों की बात करें जो लीडर हैं उनकी बात करें, तो अपराध जो बढ़ रहा है उसके कारण क्या है?
देखिए, एक तो बेरोजगारी है।
जी।
कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर लगातार आरोप लगा रही है कि बेरोजगारी के मामले में हरियाणा देश में नंबर वन है। हालांकि सरकार इस बात को स्वीकार नहीं करेगी, करनी भी नहीं चाहिए, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि हरियाणा में पढ़े लिखे युवा लोगों की तादाद बढ़ी है और उस अनुपात में नौकरियां नहीं मिली।
नहीं है।
दूसरा, हरियाणा सरकार ने जो कौशल रोजगार निगम के जरिए भर्तियां की हैं उसमें तनख्वाह कम मिलती है, नौकरी सुरक्षित नहीं है। ऊपर से जो अग्निवीर योजना आ गई, जो चार साल में आप नौकरी करके घर आ जाओ।
हम्म।
युवा पढ़ा लिखा तबका चाहता है कि उनका भविष्य सुरक्षित हो। भविष्य सुरक्षित तब हो सकता है जब उनको नौकरियां मिलें।
बिल्कुल ठीक है।
खाली दिमाग शैतान का घर। बेरोजगार आदमी क्या करता है?
हम्म।
अपराध की तरफ मुड़ता है, क्योंकि जिंदगी में भविष्य कहीं नजर नहीं आता।
बिल्कुल ठीक है। नहीं आता।
कुछ लोग गैंगस्टर ऐसे भी होते हैं जो नेम फेम के लिए इस तरह की घटनाओं को अंजाम देते हैं, कहीं भी गोली चला देते हैं, कभी किसी की हत्या कर देते हैं और नाम हो भाई फलां गैंगस्टर ने इतने बड़ा घटना को अंजाम दिया।
बिल्कुल ठीक।
तो अगर हम सरकार ठीक से लोगों को रोजगार का बंदोबस्त कर दे, हर हाथ को काम मिल जाए, तो मैं समझता हूँ अपराध के लिए गुंजाइश कम हो जाती है। एक बड़ी घटना ये भी है कि अगर पुलिस संरक्षण ना दे या सख्ती से कार्रवाई करे तो भी अपराध में कमी आ सकती है।
बिल्कुल ठीक है।
लेकिन कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं जुगाड़ करके और ये सब चलता रहता है और पुलिस अगर लापरवाही बरतेगी तो इस तरह जी जी।
एक्चुअली हमारा लॉ एंड ऑर्डर इस तरह का है कि चीजें शेप ले ही नहीं पाती। अपराध जो है, अभी चुनाव है इन दिनों, तो उस पर क्या असर पड़ सकता है इन चीजों का?
देखिए, मैं तो कहता हूँ कि जिस पार्टी की सरकार है और उस सरकार में अपराध अगर बढ़ते हैं तो निश्चित तौर पर मतदाता उस पार्टी के प्रति रुख जो है अलग अख्तियार करता है।
जी। बिल्कुल ठीक।
उनको लगता है कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को कंट्रोल करना इस सरकार के बस में नहीं है। जितना अपराध बढ़ेगा सरकार की छवि उतनी गिरेगी। और हरियाणा में मैं सुन रहा था कि कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं चौधरी उदयभान, वो आंकड़े दे रहे थे कि हरियाणा अपराध के मामले में भी देश में नंबर वन हो गया है। रोजाना उन्होंने आंकड़े दिए, कितने बलात्कार होते हैं, कितने अपहरण होते हैं, कितनी हत्याएं होती हैं, वो आंकड़ों के साथ बता रहे थे।
जी।
भारतीय जनता पार्टी ने उसका खंडन अभी तक तो किया नहीं है और चाहे तो खंडन कर सकती है कि आंकड़े झूठे नहीं है, झूठे झूठे, और हम तो जो भी शिकायत आती है एफआईआर दर्ज करते हैं, इसलिए एफआईआर दर्ज होने की संख्या बढ़ जाती है।
बिल्कुल।
पिछली सरकारों में एफआईआर दर्ज नहीं होती थी, लेकिन लेकिन जो हत्याएं हो रही हैं अभी pardeep chaudhary के काफिले पर गोली चलना और रोहतक में गैंगवार होना और कारोबारियों को फिरौती के लिए चिट्ठियां लिखना, उनके उनके शोरूम पर गोली चलाना, हम देख तो रहे हैं कि अपराध बढ़ रहा है और सरकार को लोगों के बीच में एक इस तरह का संदेश देना होगा कि इस सरकार के रहते हुए अपराधियों के लिए हरियाणा में कोई जगह नहीं है।
नहीं होती थी। हाँ, कुछ भी हाँ, चिट्ठियां लिखना।
हुड्डा साहब जब पहली बार चीफ मिनिस्टर बने थे तब उन्होंने कहा था या तो अपराधी हरियाणा छोड़ दें या अपराध छोड़ दें।
हम्म।
तो इस तरह का कोई सख्त संदेश जो है नायब सिंह सैनी साहब को भी, पुलिस अफसरों को और लोगों के बीच में देना चाहिए कि अपराध के लिए हरियाणा में कोई जगह नहीं।
देना चाहिए। आपने तो अब तक मेरे ख्याल चार या पांच जो मुख्यमंत्री है उनके साथ काम किया है।
जी।
तो जो रेशो रही है अपराध की, देखिए राजनीति से अपराध कभी अछूता नहीं रहा है।
जी जी।
दूसरा, हरियाणा जो है वो कहीं ना कहीं उसके साथ राजस्थान की सीमाएं लगती हैं, पंजाब की सीमाएं लगती हैं, इसके साथ यूपी की सीमाएं लगती हैं और दिल्ली की सीमाएं लगती हैं, जिस वजह से कई बार क्या होता है कि दूसरे स्टेट से अपराध करके अपराधी जो है वो हरियाणा में आ जाता है और जिस वजह से यहाँ पे जो अपराध की जो रेशो है वो बढ़ जाती है। तो पिछले जो चार या पांच मुख्यमंत्री जिनके साथ आपने काम किया, क्या लगता है कि किसके दौर में जो अपराध की रेशो रही है वो ज्यादा रही है?
आपने हरियाणा की सीमा कई राज्यों से लगती हुई बताई है, उसमें तीन चार स्टेट आप और जोड़ दें कि उत्तराखंड की सीमा भी लगती है, हिमाचल प्रदेश की सीमा भी लगती है, केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ की भी सीमा लगती है।
जी। बिल्कुल ठीक है, लगती है,
देखिए, अपराध कब और कहाँ होगा इसके बारे में कोई कुछ भविष्यवाणी नहीं कर सकता।
नहीं कर सकता, बिल्कुल ठीक है।
अपराधी तो अपराध ही करेगा, कब करेगा कहाँ करेगा इसके बारे में कुछ दावा नहीं किया जा सकता।
जी। बिल्कुल।
लेकिन लॉ एंड ऑर्डर बेहतर तब होता है जब अपराध करने के फौरन बाद अपराधियों को जेल के शिक्षकों के पीछे भेज दिया जाए।
हम्म।
यानी कि सरकार की कामयाबी इसी बात में है कि पुलिस कितनी तेजी से कार्रवाई करके अपराधी को पकड़ के जेल के शिक्षकों के पीछे भेजती है और जो कानूनी प्रक्रिया है उसमें उनको सजा दिलाने में पुलिस को कितनी कामयाबी मिलती है। इसी से एक इम्प्रेशन बनता है कि फलां सरकार में अपराधी के लिए बचाव की कोई गुंजाइश नहीं है। अपराध तो देखिए जैसे जैसे समय बढ़ता है, बेरोजगारी बढ़ती है, नशे का प्रभाव बढ़ता है, अपराध भी बढ़ते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि हरियाणा, पहले तो उड़ता पंजाब एक फिल्म बनी थी तो पंजाब के हालात दिखाए गए थे, अब धीरे धीरे हरियाणा में भी नशा बढ़ रहा है।
जी।
पाकिस्तान से ड्रोन के जरिए पंजाब में नशा आता है और उसके बाद फिर वो सप्लाई होता है, कहाँ सप्लाई होता है, कैसे सप्लाई होता है, वो पुलिस को सब पता होगा।
जी।
अगर पुलिस किसी भी अपराध को रोकना चाहे तो मैं समझता हूँ पचास परसेंट अपराध कम हो सकते हैं।
हो सकते हैं।
अब पुलिस की जिम्मेदारी है और सरकार का रुख पुलिस के प्रति कैसा है, कैसे आदेश देते हैं, कैसे उनकी पालना करवाते हैं, ये सारा कुछ सरकार पर डिपेंड करेगा। तो मैं समझता हूँ कि अगर सरकार सख्ती करे और पुलिस को खुली छूट दे कि अपराध पर किसी तरह का सहन नहीं किया जाएगा, उस पर लगाम लगनी चाहिए, तो पुलिस पर सख्ती से कार्रवाई करेगी।
एक अहम सवाल है, हम अक्सर फिल्मों में देखते हैं कि राजनीति और अपराध का चोली दामन का जो रिश्ता है, और अक्सर हम सुनते और देखते आए हैं कि ये सब चीजें अपराध और राजनीति साथ साथ चलते हैं।
जी। हम्म।
क्या कोई ऐसा कानून नहीं बन सकता कि राजनीति जो और अपराध जो है इनमें फर्क हो सके?
नहीं, बहुत सारा तो कुछ हुआ है। देखिए, पहले जब उम्मीदवार कोई भी खड़ा हो जाता था, अब इलेक्शन कमीशन ने ये ज़रूरी कर दिया है कि आप पर कितनी दौलत है, आप पर कितने अपराध दर्ज हैं, आपको क्या-क्या परिस्थितियों से गुजरना पड़ा, वो सब उनको अपने उसमें नामांकन पत्र में भरना होता है।
हम्म।
तो अब मतदाता पर डिपेंड करता है कि किस उम्मीदवार पर कितने, किस किस तरह के केस दर्ज हैं। अब मतदाता अगर ये सोच ले कि हमें किसी अपराधी को नहीं चुनना है तो ठीक हो जाएगा।
हम्म।
अगर अपराधी को आप ताकत देंगे, जिसपे कई मुकदमे दर्ज हैं, जो हत्याओं के भी, हत्या के प्रयास के भी हैं, धमकी देने के, अपहरण के, तो ऐसे मामलों में अगर अपराधी का मतदाता साथ देगा तो उसका हौसला बढ़ेगा और वो राजनीति में उसके देखा देखी और लोग भी आएंगे। तो बहुत कुछ मतदाताओं पर भी निर्भर करता है, पार्टियों पर भी निर्भर निर्भर करता है कि वो किस तरह की छवि के उम्मीदवार को टिकट दें। तो राजनीतिक पार्टियों को अपराधियों से बचते हुए साफ सुथरी छवि के ईमानदार व्यक्ति को अगर राजनीति में वो आगे लाते हैं तो उसका समाज पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा, अपराध रुकेंगे।
तक्षक जी, अहम सवाल है कि जो अपराध है उस पर लगाम कैसे लग सकती है?
देखिए, मैं तो कहूँगा कि आठ तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, कौन सी पार्टी की सरकार बनती है और सरकार का अपराधियों के प्रति कितना सख्त रवैया रहता है, इस पर डिपेंड करेगा। सरकार चाहे कांग्रेस की बने, चाहे भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, मुख्यमंत्री को सारा श्रेय, अगर अपराध रुकता है तो सारा श्रेय मुख्यमंत्री को जाता है, और अगर अपराध बढ़ते हैं तो उसका अपयश भी मुख्यमंत्री को मिलता है, क्योंकि छोटा स्टेट है, छोटा स्टेट में जो अच्छा काम होगा मुख्यमंत्री को फायदा मिलेगा, जो बुरा काम होगा, खराब काम होगा, उसका अपयश भी मुख्यमंत्री को झेलना पड़ता है।
बिल्कुल ठीक है, मुख्यमंत्री को मिलेगा।
तो मैं समझता हूँ कि आठ तारीख को जब नई सरकार बनेगी, उसका रुख अगर यही रहता है कि हमने अपराध को जड़ से खत्म करना है, पनपने नहीं देना है, तो उस सरकार की वायु वाहवाही होगी और आने वाले कुछ दिनों में वो पिक्चर साफ हो जाएगी और सरकार का रुख भी आपके सामने आ जाएगा।
बिल्कुल ठीक है।
जी।
सो दोस्तों, जो अपराध है वो बढ़ रहे हैं, उसके लिए अपराध को रोकने के लिए जितनी सरकारें कोशिश करती हैं उतना ही आम नागरिक भी उसमें एक अहम रोल अदा कर सकता है। आपको चाहिए कि एक साफ छवि वाले उम्मीदवार को वोट देकर आप उसको जिताएं, ताकि वो जब आपका प्रतिनिधि बनकर समाज में आए तो समाज को एक अच्छा संदेश दे। खैर, आगे भी हम लोग इसी तरह की चुनावी चर्चाएं लेकर आपके सामने पेश होते रहेंगे। तब तक देखते रहिए Arth Prakash TV. और दोस्तों, अगर आपका कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आपके हर कमेंट का, हर सुझाव का स्वागत है। बलवंत जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया राजेंद्र जी।